आपके पास सरपंच भी हैं, आपके पास म्यूनसिपैलिटी भी है, आपके पास बीडीसी है, डीडीसी है, दिल्ली में आपकी सरकार है, तो अभी इशू क्या है? अभी क्यों नहीं वो आपकी टावर लाइन आ रही है? तो एमपी तो है यहाँ से, तो डॉक्टर जितेंद्र सिंह जो है पीएमओ के मोदी जी के साथ साथ में होते हैं।
ब्यूरोक्रेसी को समझ नहीं।
तो जो BJP जो ये सिर्फ जो ये दावे करती है, बड़े बड़े फंडे मारती है, अगर रोडों की बात करते हैं, रोडें तो कांग्रेस ने बनाई थी, Bhaderwah की रोड कांग्रेस ने बनाई। यहाँ का तो क्लेम तो जो है एनसी वाले जो शेख महबूब इकबाल साहब, वो तो क्लेम करते हैं कि उन्होंने यहाँ पे बिठाया है।
और शेख साहब इधर सुनो, जब
मैनिफेस्टो में था कि Bhaderwah को डिस्ट्रिक्ट देंगे, कहाँ है वो डिस्ट्रिक्ट? आपने बोला था कि हम जो है टनल बनाएंगे, कहाँ है वो टनल? आपने बोला था कि हम जो यहाँ पर नेशनल हाईवे बनवाएंगे, तो कहाँ है वो? तो इनके बारे में
Bhaderwah के लिए, Bhaderwah की खुशहाली के लिए यहाँ टनल लाना है और वो आएगा। और ये आपको मैं बोल रहा हूँ, नेशनल हाईवे जब डिक्लेयर हुआ है परसों, मुद्दे को छोड़ेंगे नहीं, इस मुद्दे को हम स-, आ, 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 इसको बिल्कुल हंड्रेड एंड वन।
अपना नाशरी वाला टनल है, ये तो कांग्रेस के टाइम सरूरी साहब था, वो ये आरएनबी मंत्री उनने बनवाया था, तो फिर मोदी जी आए तो उनने रिबन काटा, तो ये तो वही बात हुई ना, तो कांग्रेस के प्रोजेक्टों में आप रिबन काटते हैं।
नहीं नहीं, मेरी बात सुनो, वो तो रिबन, देखो रिबन की क्या बात होती है कि जब
आदाब नाज़रीन, मैं हूं Nasir k Shah और आप देख रहे हैं जेकेएससी न्यूज़ नेटवर्क। मेरा Facebook page Nasir k Shah Official, मेरा यूट्यूब चैनल Nasir k Shah और अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। तो मेरे साथ आज जो ख़ास मेहमान मौजूद हैं, संजय सराफ साहब हैं, जो वाइस प्रेसिडेंट हैं ज़िला डोडा के भारतीय जनता पार्टी से। तो आज हम इनसे जानेंगे, हमारा मुद्दा रहता है Bhaderwah, Bhaderwah के बारे में जानेंगे कि क्यों आखिरकार जो है BJP को तनकीद का निशाना आ, हर बार किया जा रहा है, और अगर काम नहीं हुए हैं तो क्यों नहीं हुए हैं, हुए हैं तो कौन से काम हुए हैं। संजय जी से हम बात करते हैं। संजय साहब, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। तो बताइए, जो आए दिन आप पर जो इल्ज़ाम लगते हैं कि BJP कुछ करती नहीं Bhaderwah में, तो क्या है, क्या आप जवाब देंगे इस बात का?
सबसे पहले मैं धन्यवाद करता हूँ नासिर भाई कि आप यहाँ पर आए, हमारे ऑफिस में आए। मैं आपका बहुत बहुत, अ, मुबारकबाद देता हूँ। आज, अ, मकर संक्रांति है, पूरे देशवासियों को आज मकर संक्रांति की बहुत बहुत बधाइयाँ। अब आपने जो क्वेश्चन उठाया है, क्वेश्चन जायज़ है, पूछना भी चाहिए, लेकिन मैं हकीकत जो इस Bhaderwah की हकीकत के बारे में बताऊंगा। मैं ज़िला की बात तो अभी नहीं करूंगा, लेकिन मैं आपने Bhaderwah के रिलेटेड इश्यूज़ उठाए। तो Bhaderwah में एक सबसे बड़ा दुर्भाग्य रहा है कि यहाँ से हमारा कोई कैंडिडेट पहले कभी भी नहीं जीता था। BJP का जो कैंडिडेट कभी नहीं जीता। जब 2014 में लोगों ने हमको मैंडेट दिया और 14 से 17 के बीच में आपने देखा कि जो ढाई साल तीन साल का वक्फा रहा, हमने कोशिश की कि Bhaderwah के ही हित, जितना भी हित में काम करना हो करने की कोशिश की गई, क्योंकि मैं बहुत नज़दीक रहा हम-, हमारे एक्स एमएलए दलीप सिंह परिहार के साथ। तो आप देखते हैं कि कई इश्यूज़ जो थे Bhaderwah के जो एड्रेस नहीं हुए थे, हमने एड्रेस में अब ज़्यादा डिटेल में आपको बताऊंगा।
अगर पुरानी सरकारों ने चाहे बिजली का मुद्दा लो, अगर उन्होंने यहाँ पर ट्रांसफार्मर, अगर वो बंजला में ट्रांसफार्मर पहुँचा होता, अगर वो ट्रांसफार्मर जो अपग्रेडेशन अगर हर गाँव में पहुँचे होते, चिली में जा जाके पहुँचे होते, अगर वो कंडौसू में जाके वो ट्रांसफार्मर अगर उस दिन लगे होते तो हमको ज़रूरत नहीं थी, हम उसके अलावा कोई प्रोजेक्ट पकड़ते। तो यहाँ पर
संजय जी संजय जी मैं यह सवाल करना चाहूँगा कि चलो हुकूमत चली गई पीडीपी और BJP की थी लेकिन अभी क्या दिक्कत है? अभी तो गवर्नमेंट कहती है सेंट्रल गवर्नमेंट हमने टी थ्री टायर सिस्टम भी बनाया आपके पास सरपंच भी हैं आपके पास म्यूनसिपैलिटी भी है आपके पास बीडीसी है डीडीसी है दिल्ली में आपकी सरकार है तो अभी इशू क्या है? अभी क्यों नहीं वो आपकी टावर लाइन आ रही है?
देखो, मैं एक चीज़ आपको बताऊंगा, अभी रिसेंटली जो इलेक्शन हुए, अभी एक चीज़ को आपने मानना चाहिए, थ्री टायर सिस्टम अभी नहीं है यहाँ पर, अभी टू टायर आया है, थर्ड टायर जो है अभी जो एमएलए जीतेंगे तो वो इम्प्लीमेंट होगा, एमएलए कोई है नहीं, अभी भी ब्यूरोक्रेसी है। आप, आप इस चीज़ को मानो ना कि BJP का आप जैसे मर्जी कहेंगे कि सेंटर है, सेंटर से राज्यपाल चला रहा, लेकिन इस वक्त ब्यूरोक्रेटिक सेटअप है, इस ब्यूरोक्रेसी को समझ
नहीं आपके पास तो एमपी तो है यहाँ से तो डॉक्टर जितेंद्र सिंह जो है पीएमओ के मोदी जी के साथ साथ में होते हैं तो क्या वो इतनी इतना कोई मेगा प्रोजेक्ट तो है नहीं हमारा टावर लाइन तीस चालीस टावर की तो बात है।
नहीं नहीं लाइन की देखो, मैं आपको ये प्रॉमिस करता हूँ कि इस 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 इशू पे हमने बहुत सीरियस डिस्कशन जो है विद इन पार्टी जो तीन चार बार हुई है, और इसको हम इस प्रोजेक्ट्स को लेके हम शॉर्टली बहुत कुछ ही समय में हम दिल्ली में भी जाएंगे। की नीति थी कि Bhaderwah को इसको न्याबत बना दिया जाए, ये इनकी सोच थी, इन कांग्रेसियों की सोच थी। अगर आज़ाद साहब रामबन में डिस्ट्रिक्ट दे सकते थे तो Bhaderwah को डिस्ट्रिक्ट नहीं दे सकते थे। वो तो Bhaderwah का एमएलए था जिसने यहाँ पर एडीसी बिठाया, वो BJP सरकार थी जिसने यहाँ पर एडीसी बिठाया।
एडीसी का तो क्लेम तो जो है एनसी वाले जो शेख महबूब इकबाल साहब वो तो क्लेम करते हैं कि उन्होंने यहाँ पे बिठाया है।
और शेख साहब इधर सुनो, जब एक कोलिशन सरकार थी, कोलिशन सरकार में उनके एफर्ट्स भी हो सकते हैं, मैं इसको डिनाई नहीं कर सकता हूँ, उनके एफर्ट्स भी हो सकते हैं, लेकिन आपको पता है कि एक जो चुना हुआ नुमाइंदा जो है वही सबसे उसी की अव्वलीन फर्ज होता और वही उस काम को कर सकता है। एक हारा हुआ इंसान क्या कर सकता है?
BJP जो गिनवाती है, आपने कहा कि हमने कितने ट्रांसफार्मर लगवाए, हमने जो इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया, तो ये तो सरपंचों का काम होता है। तो आप तो एक इम्पोर्टेंट पोस्ट पे या BJP के जो जितने भी पद हैं वो वो बड़े इंपॉर्टेंट है और जो है उनको काम करना चाहिए। तो BJP में आप बात करना चाहूँगा, जब आपके इलेक्शन थे 2014 के, तो आपके मैनिफेस्टो में था कि Bhaderwah को डिस्ट्रिक्ट देंगे, कहाँ है वो डिस्ट्रिक्ट? आपने बोला था कि हम जो है टनल बनाएंगे, कहाँ है वो टनल? आपने बोला था कि हम जो यहाँ पर नेशनल हाईवे बनवाएंगे, तो कहाँ है वो? तो इनके बारे में बताइए।
देखो नासिर भाई, दो चीज़ मैं बता दूं। सबसे पहले मैनिफेस्टो में आप मेरे को एक पेज कहीं मैनिफेस्टो में दिखाओगे कि हमने कहीं टनल उस पर लिखा हुआ, मैनिफेस्टो में ये चीज़ें नहीं थी, लेकिन हमने Bhaderwah के लिए, Bhaderwah की खुशहाली के लिए यहाँ टनल लाना है और वो आएगा। और ये आपको मैं बोल रहा हूँ, नेशनल हाईवे जब डिक्लेयर हुआ है परसों, आपको लास्ट मंथ जब नितिन गडकरी जी डोडा में आए, उन्होंने इसको अनाउंसमेंट कर दिया भारत माला प्रोजेक्ट के तहत इस इस, इस रोड को कहाँ से ये लखनपुर से लेकर पुल डोडा तक, नॉट Bhaderwah तक, पुल डोडा तक इसको नेशनल हाईवे डिक्लेयर कर दिया। और दूसरा जो है भद्रवा टू चंबा जो है इसको अल्टरनेट हाईवे जो है टूरिज्म के इससे तहत रखा गया है। अब दिक्कत कहाँ आती मैं
तो टनल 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 की जहाँ तक बात की तो हमने देखा कालजुगासर में जो है टनल हमने सुना है कि वहाँ पर जो है नियर अबाउट उसका जो है डीपीआर वगैरह सब ओके हो गया है। लेकिन Bhaderwah का टनल मैं भी गूगल पे सर्च मारता रहता हूँ, नेट पे देखता हूँ, कहीं पर भी इसका कोई जिक्र नहीं। ये तो फिर लोगों को घुमाने वाली बात हुई ना, टनल देंगे।
नहीं, घुमाने वाली बात नहीं। देखो मैं इस चीज़ में एक चीज़ मैं बात बताऊंगा, क्योंकि ये मेरी एक वाहिद एक इंसान की स्टेटमेंट नहीं थी, यहाँ दलीप सिंह परिहार नहीं है, पीएमओ में हमारे मंत्री रहे हैं, हैं अभी भी जो डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी, उन्होंने इस पर बहुत बार डिस्कशन हुआ है। इसमें जो जो प्रोजेक्ट की कास्ट जो थी वो बहुत एक्सकलेट कर रही थी, इसीलिए इसको इस प्रोजेक्ट को पूरे को भारतमाला के अंडर डाला है ताकि इस प्रोजेक्ट पे पैसे की कमी ना रहे। देखो एक चीज़ मैं बताऊंगा, सुध महादेव का टनल तो कांग्रेस ने अनाउंसमेंट कर दी उस दिन, हाँ जी हमने दे दिया, कहाँ था वो, कहाँ था? था वो फिजिकली।
कांग्रेस तो बोलती है तो पाइपलाइन में तो हमने डाला था ना।
मैं एक नहीं नहीं पाइपलाइन को क्या होता है, उसको पाइपलाइन को क्या करना है, पाइपलाइन में Bhaderwah को सारा कुछ मिल गया है।
हाँ। हम्म। एक एक प्रोसेस के तहत तो जैसे आपने कोई प्रोजेक्ट रखे तो आने वाली सरकारें उस पर करेंगी ना।
पाइपलाइन में मैं मैं नहीं, मेरी बात सुनो, मैं मैं मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो, अमली जामा उसको पहनाना था, उस पे प्रोजेक्ट पे कोई काम नहीं हुआ था, जीरो परसेंट।
हाँ।
उसको डीपीआर तक करवाने अभी नहीं हुआ था, तो उसमें कितना टाइम लगा? आप देखो 2010 से लेकर आज जो उसका हकीकत कब आ रही है, 2021, ग्यारह साल लगे।
हम्म। हम्म।
अगर हमने 2014 में इस उस 2014 से पहले तो आपने भी कभी नहीं सुना होगा कि छतरकला टनल बनेगा, कि सुना था कभी आपने?
हम्म। बिल्कुल, हम तो आज भी बस सुनते ही हैं तो कहीं दिखा नहीं है।
वो भी BJP के BJP के नुमाइंदे या BJP के जो वर्कर्स हैं उनके मुंह से बात आई कि हमको छतरकला टनल चाहिए ताकि हमारी डायरेक्ट कनेक्टिविटी जो है इंटर स्टेट कनेक्टिविटी हो जाए।
तो आपका ये मानना है कि टनल बनेगा?
अब बनेगा, और मैं विश्वास देता हूं आपको कि हम इस पे इस मुद्दे को छोड़ेंगे नहीं, इस मुद्दे को हम स, आ, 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 इसको बिल्कुल हंड्रेड एंड वन परसेंट यहाँ पर
बनेगा। हम्म। ये जो अपना नाशरी वाला टनल है, ये तो कांग्रेस के टाइम सरूरी साहब था, वो ये आर एन बी मंत्री उनने बनवाया था, तो फिर मोदी जी आए तो उनने रिबन काटा, तो ये तो वही बात हुई ना, तो कांग्रेस के प्रोजेक्टों में आप रिबन काटते हैं।
नहीं नहीं मेरी बात सुनो, वो तो रिबन, देखो रिबन की क्या बात होती है कि जब एक प्रोजेक्ट कंप्लीट होता है उस वक्त जो भी सरकार होगी उसने वो रिबन काटना है, वो तो उसमें कोई नहीं।
हम्म।
कल अगर हम जो प्रोजेक्ट कर रहे हैं, कल अगर दूसरी सरकार, पहले तो हमको उम्मीद है नहीं कि ये लोग कहीं अब दिख रहे हैं।
हम्म।
आप मेरे को एक चीज़ बताओ, ये जो क्लेम करने वाले हैं, चाहे वो एक्स एम एल सी हैं, हमारे आज़ाद साहब हैं, इनको सिर्फ एक क्वेश्चन पूछना कि दो डेढ़ साल यहाँ कोरोना रहा, आप कहाँ थे, आपके वर्कर कहाँ? आपने देखा क्या कांग्रेस का कहीं वर्कर एक एक नमक की गुत्थी भी किसी गरीब को देता हुआ, या एनजीओ थे या भारतीय जनता पार्टी के वर्कर आपको दिखते थे?
कांग्रेस का कांग्रेस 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 वाले ये कहते हैं कि हम जो है शो ऑफ नहीं करते, हमने भी बहुत काम किया, हम घर घर पहुंचे, लेकिन हम शो ऑफ नहीं करते।
कुछ नहीं किया। मेरे को एक इधर सुनो, कहाँ शो ऑफ नहीं करते हैं, किस चीज का शो ऑफ नहीं करते हैं?
यही किसी को घर में रा- राशन पहुंचना तो फिर वो फोटो नहीं उठवाते हैं।
ये सिर्फ मजहब, इधर सुनो, ये यहाँ पर डिवाइड एंड रूल की राजनीति से वोट मांगते हैं, ये मुसलमानों को वर्गलाते हैं यहाँ पर कि ये BJP आएगी वो आपको खत्म कर देगी, और उस पर ये बिना पे वोट लेते हैं, ना कि ये कोई डेवलपमेंटल काम करते हैं। अब मेरे को इनको बताइए कि अगर आज़ाद साहब दिल्ली में बैठे थे, तो अगर वो दिल्ली में बैठे तो बाकी लोग के यहाँ गुमशुदा थे दो साल से, कहाँ थे ये डेढ़ साल से? क्या आपने एक, आप, आप भी यहाँ पर रहते हो, आप मेरे को बताओ, इनका चाहे डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट की बॉडी हो, मंडल की बॉडी हो, कौन सा वर्कर आपने कहाँ देखा कोरोना के टाइम में कहीं एक नमक की गुत्थी भी किसी को गरीब को बांटते हुए यहाँ कहीं कोई सेवा करते हुए आपको यहाँ एनजीओ मिले और यहाँ भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता चाहे वो बूथ पे था चाहे वो डिस्ट्रिक्ट पे था चाहे वो जम्मू में देखो आप दिल्ली में देखो पूरे इंडिया में उन्होंने काम किया।
चलिए चलिए ये ये बात आपकी मान लेते हैं कि भारतीय जनता पार्टी ने कोरोना में जो है काम किया, लेकिन मेन मुद्दे जो है आपका डिस्ट्रिक्ट कहाँ है, हमें डिस्ट्रिक्ट के बारे में बताइए, क्योंकि हम जो है आए दिन सुनते रहते हैं, खाली बयानबाजी है कि मिलेगा भी कि नहीं मिलेगा।
नासिर भाई नासिर भाई मैंने आपको पहले नहीं नहीं मेरी बात सुनो। नासिर भाई मैंने आपको उस दिन भी लास्ट टाइम भी जब आपसे बात हुई थी मैंने इसी मुद्दे पे बात की थी कि डिस्ट्रिक्ट Bhaderwah को मिलेगा ज़रूर मिलेगा। इसके लिए जब तक सरकार चुनी हुई सरकार नहीं आएगी तो जब अब डिलिमिटेशन का एक प्रोसेस चल रहा है। अभी वो डिलिमिटेशन का प्रोसेस ओके होगा फाइनल होगा। डिलिमिटेशन जो है इसकी कॉन्स्टिट्यूएंसी की जो हदें बन रही हैं वो किस तरह से होती हैं। उसके बाद जब भी हमारी सरकार आएगी Bhaderwah को डिस्ट्रिक्ट भारतीय जनता पार्टी के अलावा कोई नहीं देगा। और मैं आपको गारंटी से ये बात कहूँगा कि भारतीय जनता पार्टी एक वाहिद पार्टी है जो आपको यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट देगी और कोई नहीं दे सकता।
तो माँ इसका मतलब फिर चुनावी मुद्दा तो बन गया ना, डिस्ट्रिक्ट तो चुनावी मुद्दा बन गया कि जब सरकार आएगी, यही तो फिर लोगों को बेवकूफ़ बनाने वाली बात आ गई ना फिर।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। नहीं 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 बेवकूफ़ नहीं बेवकूफ़ नहीं बेवकूफ़ नहीं। देखो इधर सुनो अगर हमने बेवकूफ़ बनाना होता तो हमने यहाँ पर एडीसी नहीं बिठाया होता। एडीसी जो इसकी बेस बन गई है। जैसे एक टाइम में डीडी ठाकर ने रामबन के लिए जो है एसएसपी का जो थ्रू कोर्ट जो उनसे एसएसपी वहाँ पर एक बार बैठा हुआ था और थ्रू कोर्ट केस जीत के मजबूर हो गए जो उस उस टाइम की सरकार थी वो मजबूर हो गई कि वहाँ रामबन को डिस्ट्रिक्ट दिया गया।
नहीं, मुझे बताइए जो BJP कर कर रही है, हमने देखा कॉलेज के अंदर जो है इतना पुराना कॉलेज है, उन्नीस सौ पचपन में यहाँ कॉलेज बनाया, तो अभी तो वहाँ रिसेंटली वो पीजी कोर्सेज आ रहे थे कुछ, तो Bhaderwah को इग्नोर किया गया, क्या कर रहे हैं BJP, क्या कर रही है, क्या आपको इस चीज़ का इल्म नहीं होता है?
नहीं इधर सुनिए मेरी बात, ये जो भी अगर डिस्क्रिमिनेशन इस बेस बेसिस पे, क्योंकि मैं 10-15 दिन यहाँ पर नहीं रहा, मैं बाहर था कहीं निजी इस मसले में था, लेकिन अगर ऐसे मसले हैं इसको हम, मैंने आपने मेरे को, मैंने कल भी किसी मेरे फ्रेंड ने ये फ़ोन किया था, उसके हमने बात की है। हम इस इस मामले के जो भी है जो कोर्सेज हैं यहाँ पर पीजी के, जो भी पीजी के हैं या यूनिवर्सिटी रिलेटेड जितने भी यहाँ पर इशूज़ हैं, इन सभी को एड्रेस हम करेंगे। मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ, आपको अगले महीने अगर आपके साथ बैठेंगे हम कोशिश करेंगे इनको एड्रेस करने की, जहाँ तक हमारी हो सकते है कि इनको सॉर्ट आउट किया जाए।
चलिए एड्रेस का आपने बोला बोला कि हाँ हाँ बिल्कुल, चले चले वो दे वो, चले चले ठीक ठीक मान लेते, चलिए इसका देखा जाएगा कि आप इस पर कितना, अगर यूनिवर्सिटी की बात करेंगे, गुलाम नबी आज़ाद क्लेम करते हैं कि गुलाम नबी आज़ाद ने यहाँ पर कैंपस दिया, पीडीपी वाले कहते हैं कि मुफ्ती साहब उस वक्त चीफ मिनिस्टर थे तो उनने दिया, जिसने दिया उसने दिया। आज यूनिवर्सिटी की ये हालत है कि हमारी यूनिवर्सिटी जो है बंद होने पे आई है, एक या दो सब्जेक्ट्स है और इतने साल हुए, तो BJP ने पिछले सात साल में क्या किया? आपने तो कुछ ही नहीं किया यूनिवर्सिटी के लिए।
सात साल, अब भाई आप हर वक्त जो सात साल की बात कर रहे हो ना, तो नासिर भाई मैं कोई एक चीज़ आपको रोक टोक दूं, सात साल तो हमारी हुकूमत रही नहीं।
हम हर दो ढाई साल रहे भाई।
जम्मू कश्मीर में नहीं रही, मरकज सेंटर में तो है ना, हमारे जितेंद्र सिंह जी तो है ना।
इधर सुनो, नहीं नहीं इधर सुनो, सरकार नहीं नहीं जितेंद्र जी, जितेंद्र सिंह जी हैं, मेरी बात सुनिए। अभी आपके पास एक कैंपस नहीं, सरकार ने क्या किया उस वक्त, भद्रवाहियों को खुश किया, यहाँ पर कैंपस बिठाया, मैं उसका धन्यवाद करता हूँ सरकार का, उन्होंने इधर कैंपस लाया। लेकिन साथ में एक मैं चीज़ बताता हूँ कि जब उनको पॉलिटिकल प्रेशर जो है इसी जो इस एंटायर ओल्ड डोडा डिस्ट्रिक्ट से पड़ा, तो इन्होंने कहाँ पर कैंपस नहीं दिया, कहाँ पर आज कैंपस नहीं है,
हम्म। बिल्कुल हर जगह पे इन्होंने दिया, डोडा में दिया, किश्तवाड़ में, पत्नी टॉप में दिया, ठीक।
हर जगह, हर जगह। अब मेरी बात
उन्होंने उस सरकार ने जो किया उसका फल जो है जनता ने उनको दिया, वो उनको तो बिठा दिया घर में।
आज अब अब उसके अब मेरी बात सुनिए, अब मैं मैं एक चीज बता, अब अब हम हम इस चीज़ को मैंने आपको बोला कि हमने लास्ट टाइम भी डॉक्टर जितेंद्र जी से जब वो मिले थे, इन्होंने ये इस दफ़ा हमको ग्यारह तारीख का प्रोग्राम था यहाँ पर डॉक्टर जितेंद्र का Bhaderwah में रहने का, लेकिन अनफॉर्चुनेटली स्नोफॉल की वजह से वो यहाँ पर नहीं आ पाए।
आप बताइए ना आपने क्या किया?
अब हम उनका प्रोग्राम एक बना रहे हैं, यहाँ पर बैठ के जितने भी Bhaderwah के रिलेटेड इश्यूज हैं उनसे ये सार्ट आउट एडमिनिस्ट्रेशन को साथ बिठाएंगे, यहाँ का डीडीसी चेयरमैन साथ बैठेगा, जो भी हमारे एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेटेड यहाँ पर इश्यूज हैं तो उन पे डिस्कस जो है बहुत एक मैं बोल रहा हूँ उसको फ्रूटफुल डिस्कशन और उसका कोई रिजल्ट ओरिएंटेड डिस्कशन जो हम उनके साथ करेंगे।
संजय जी, मैं आपसे मैं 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 आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, देखिए दिल्ली में जिसकी सरकार होती है, बोलते हैं जिसकी लाठी उसकी भैंस, इसमें कोई दो राय नहीं।
और मैं आपको विश्वास दिलाऊंगा।
कांग्रेस की जब सरकार थी दिल्ली में, कांग्रेस जो भी कर सकती थी, जो करना चाहती थी वो हो सकता था। इस वक्त भारतीय जनता पार्टी की दिल्ली में अगर जम्मू कश्मीर में नहीं है, फिर भी जो है एलजी साहब है उसको अपॉइंट तो जो है सेंट्रल गवर्नमेंट ने किया। तो इस वक्त BJP कौन सी चीज़ है जो Bhaderwah के लिए BJP नहीं कर सकती है? या तो यहाँ के जो BJP का ग्रुप जो करना काम करना नहीं चाहते हैं, तो या फिर जो है Bhaderwah को इग्नोर किया जा रहा है।
नहीं, ऐसा ऐसा कुछ नहीं है कि काम करना नहीं चाहता है, इग्नोर कुछ नहीं है। मैं आपको, मैंने आपको चीज़ मैं बोल रहा हूँ, जो डेवलपमेंटल इश्यूज हैं, वो जो स्मॉल स्केल Development थी, जो छोटे छोटे गाँवों की डेवलपमेंट्स थी, वो आपने देखा वो टू टायर सिस्टम में हमने हवाले कर दिए, पंच सरपंच वो काम कर रहे हैं, चाहे वहाँ पर आज गलियाँ बननी हो वो है।
ठीक, उसको हम मानते हैं, ठीक है, चलो वो हो गया।
दूसरा दूसरा जो रिलेटेड जो अभी हमारे डीडीसी चेयरमैन बने हुए हैं या डीडीसी काउंसलर बने हैं, इनके रिलेटेड जो इश्यूज थे, जो रोड्स कनेक्टिविटीज़ की इश्यूज थे, अभी हमने जियो टैग्स जो इस टाइम लेटेस्टली जो छोटे छोटे गांव अभी भी मोड़े रहे हैं, जहाँ पर अभी रोड कनेक्टिविटी नहीं पहुँची है, उनको कनेक्ट करने की कोशिश की गई। दूसरा इशू हमने यहाँ पर जो सबसे बड़ा इशू जो आपने नेशनल हाईवे का था, हमने ज़ोर शोर से अपने इसमें उठाया और उसमें आ, मैं आपको क्या बताऊं कि हमने किस तरह से इशू अपने विद इन पार्टी उठाया और उस पार्ट उसका नतीजा ये हुआ, उस प्रेशर उस प्रेशर का नतीजा ये हुआ कि डॉक्टर हमारे नितिन गडकरी जी ने इसको अनाउंस किया। अब हमारा फर्ज है कि इन पे डीपीआर करवाना और इनको जल्दी से जल्दी यहाँ पर काम, ये हमारा फर्ज है, ये हमारी फर्ज है।
हम्म। ये तो ये तो फिर बात आप आप पे बात आई। अच्छा चलिए एक मैं सवाल पूछता हूँ कि पिछले दिनों हमने देखा कि पदरी को हिमाचल क्लेम कर रहा है। पदरी एक ऐसा स्पॉट है जो आपको बखूबी मालूम है। Bhaderwah को अगर जाना जाता है, Bhaderwah कोई भी टूरिस्ट आता है, चाहे डोमेस्टिक हो या नेशनल हो या इंटरनेशनल, कोई भी टूरिस्ट आता है वो बोलता है पदरी जाना है, तो वहाँ तो हिमाचल क्लेम कर रहा है। तो आपकी तरफ से तो कोई ना बयान आया तो ना आपका कोई स्टैंड है भारतीय जनता पार्टी का?
नहीं नहीं, भारतीय जनता पार्टी का स्टैंड क्लियर है। पदरी जो है वो Bhaderwah का हिस्सा और हिस्सा रहेगा, इसमें आपको कोई दो राय नहीं, कोई भी कॉन्फ्लिक्ट इसमें नहीं रहेगा। मैं
आदमी है और उन्हें जवाब भी बड़ी चतुराई से दे और आने वाले वक्त में देखते हैं कि भारतीय जनता पार्टी जो है Bhaderwah के लिए क्या करती है, क्या Bhaderwah की development में भारतीय जनता पार्टी का इंपॉर्टेंट रोल होगा कि नहीं होगा, और आने वाले इलेक्शन में क्या लगता है कि भारतीय जनता पार्टी जीतेगी, कांग्रेस जीतेगी, एनसी जीतेगी, वो जनता जनार्दन है, उसी के हाथ में है। बहरहाल ज़्यादा न्यूज़ और अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए Nasir k Shah को। शुक्रिया।